नमस्कार दोस्ता आप सुभी का स्वागेद है मेरे डूप सिनल टेकिनिकल फास पोस्त में दोस्तारा फोन को किसी भी वाइफाई से कनेट करके फोन में इंटरनेट यूज़ कर रहे हो और आप उस वाइफाई का पासवर्ड पदा करना चाहती हो मैं आप सुभी को इस पने बताऊंगा आपने फोन को जिस भी वाइफाई से कनेट किया होगा उस वाइफाई का पासवर्ड कैसे पता कर पाऊगे और यह ट्रिक तब आपके बहुत काम में आने वाला है आपने देखा होगा जब भी किसी फ्रेंड के वाइफाई से फोन को कनेट करने के लिए उससे मांगती हो वो आपको पासवर्ड नहीं देते हैं वो खुद आपके फोन में पासवर्ड डालकर कनेट करके आपको फोन देते हैं अगर एक बार उस वाइफाई से आप फोन को डिसकनेट करने के बाद फॉर्गेट करती हो दुबारा से वाइफाई से फोन को कनेट नहीं कर प लिए च्छरी यह जादा टेमिनाते विडियो को हम बड़ा पर से स्टार्ट करते हैं दोस्ट विडियो स्टार्ट करने से पहला आप सभी से कर रिक्वेस्ट रेज जरूर से विडियो पे लाइक करते हैं अगर आपने पिदियो को मारे डूप चैनल को सब्सक्राइब में का नीचे दिखिए लालंग में सब्सक्राइब बटने सब्सक्राइब बटन दबागे जरूर से चैनल को सब्सक्राइब करते हैं साइट में दिखिए शोड़ा सा बेल आइकोन ये बेल आइकोन को दबा के all पेस्टेट कर दीजिए ताकि सबसे पहले आपको वीडियो नोटिफिकेशन मिल सके उस वीडियो को सबसे पहले देख सको फिर वीडियो के नीचे एक कमेंट सेक्शन में आईए और यहाँ पर एक शोड़ा सा कमेंट लिखिए वाइफाई ट्रिक्स दोसो ये शोड़ा से कमेंट लिख कर जरूर से सेंट कर दोना दोस्ता आपका फोन जिस भी वीडियो का पासवर्ड क्या है पता करने के लिए फोन में सेटिंग्स ओपन के जिए सेटिंग ओपन कने के बाद यहाँ पर देखिए एक option देखने को मिलेगा wifi या फिर connection के नाम से आपके phone में option होगा wifi या फिर connection के उपर क्लिक कीजे और यहाँ पर देखिए phone d-link wifi से connect है और यहाँ पर यह wifi के उपर क्लिक कीजे और यह QR code देखने को मिलेगा या फिर यहाँ पर additional setting में जाके qr code निकाल सकती हो wifi के उपर क्लिक कीजिए और यहां से इसका screenshot लिजिए यहां से screenshot लिजिए screenshot लेने के बाद इसे close कीजिए और एक application फोन में download करना application link मनें यह video के description है वहाँस application download कर लेना मेरे links application को download करना था किसे application download कर सको और यह application open करने के बाद यहाँ पर click कीजिए फिर से click कीजिए और यहाँ पर देखिए आपको दो option रहेंगे scan using the camera, scan image, scan image select कीजिए और आपने जो screenshot लिया था वो यहाँ पर select कीजिए और यहां से इसे crop कीजिए अच्छे से बस आपको यह qr code crop करना है यहां से यहां से crop कर लिजिए crop करने के बाद टिक कीजिए और यहाँ पर देखिए password यहाँ पर आप password देख सकते हो इस तरीके से आपने जो भी wifi से connect किया होगा उसका password आप निकाल सकते हो ताकि future में अगर आप उससे disconnect करो फिर से आप उससे उस wifi से connect कर सको तो मुझे उम्मेद आपका बीड़ा पस्तना आपका बीड़ा करने चे लाइक करना शेयर करना आपका दिन शुबो जेहिंद